अगर आप भी चाहते हो कि आपका रूम सुंदर दिखे, लग्जरियस दिखे, काफ़ी बड़ा दिखे, तो ये वीडियो देख लो। सस्ते में कैसे interior design करना अपने रूम का, तो इस वीडियो के बाद सीख जाओगे। 10 से 15 Tips आपको दूंगा और वो टिप फॉलो करो, आपका रूम भी मॉडर्न, ट्रेंड और लग्जरियस हो जाएगा सस्ते में। जब भी आपको फ्लोरिंग करवानी है, फ्लोरिंग में ध्यान देना आपका जो रूम का है, ठीक है, 10 बाई 10 का है, तो उसमें भी आपको बिग प्लैंक लगवाने, मतलब बड़ी बड़ी टाइल्स जो आती है ना आजकल, ये जमाना चला गया, दो बाई दो का भी चला गया, दो बाई चार का भी चला गया। आजकल जो बड़े बड़े प्लैंक आते हैं, मतलब तीन बाई पाँच, ढाई बाई पाँच या चार बाई चार, तो बड़े बड़े प्लैंक लाने हैं। और कौन से लाने हैं, जॉइंट लेस टाइल आपको लानी है। प्लैंक क्या बोल रहा हूँ, प्लैंक हमारी टाइल ही है, लेकिन बड़े बड़े पीसेस में आते हैं तो उनको प्लैंक बोला जाता है। तो जॉइंट लेस टाइल लानी है। जॉइंट लेस टाइल क्या होगी, मतलब पैटर्न ही वैसा होता है जिसमें आपको इतने ज़्यादा जॉइंट नहीं दिखते हैं, और इस टाइल में आपको क्या करना है, ग्रूव नहीं देना है। ग्रूव जहां आप देते हो तो कमरा हमें डिसाइडेड होने लग पड़ता है कि ये छोटा ही कमरा है, तो आपको ग्रूव नहीं देना है, पेपर जॉइंट देना है आपको कि आपके जॉइंट बिल्कुल ज़्यादा दिखे नहीं। तो उससे क्या होता है, हमारा रूम जो होता है बहुत ज़्यादा बड़ा होता है। मोस्टली जो रूम हमारा बड़ा दिखता है वो फ्लोरिंग की वजह से दिखता है, तो हमेशा फ्लोरिंग में आपको लाइट कलर यूज करना है। लाइट जैसे हो गया, आजकल ग्रेइश चला है, वाइट चला है, वाइट बहुत अच्छी लुक देता है। आप किसी भी फ्लैट में चले जाना जो अभी न्यू बन रहे हैं, तो मोस्टली आप देखोगे वाइट होगा और बीच में ग्रेइश थोड़ा पैटर्न होगा बस। तो आपको, आपको टाइल क्या करनी है, बड़े बड़े प्लैंक यूज करने हैं, वाइट कलर यूज करना है और बीच में जॉइंट ज़्यादा नहीं दिखेगा, तो आपका रूम काफ़ी ज़्यादा बड़ा दिखेगा। और हमेशा याद रखना, टाइल कौन सी यूज़ करनी है हमें, ग्लॉसी फिनिश वाली। ग्लॉसी फिनिश कौन सी, जिसमें चमक आती है, मतलब विट्रीफाइड टाइल कोई भी हो गई जिसमें लाइट पड़ेगी वो रिफ्लेक्ट करेगी, रूम और ज़्यादा बड़ा आपका दिखेगा। कभी भी मैट फिनिश वाली टाइल अगर रूम में यूज़ करते हो तो रूम आपका थोड़ा कंजस्टेड सा छोटा छोटा दिखता है। और हमेशा याद रखना, टाइल यो भी यूज करनी है, ज़्यादा पैटर्न नहीं हो, सिंपल सी टाइल हो जिसमें आपको रेशियो अगर चाहिए, क्योंकि काफ़ी लोगों को पसंद होता है कि टाइल में रेशियो हो, पैटर्न्स हो, तो पैटर्न्स लो, लेकिन थोड़े कम पैटर्न्स हो। ऐसे कॉम्प्लिकेटेड से पैटर्न्स रहेंगे तो रूम और कंजस्टेड सा भरा भरा दिखता है, तो वो अच्छा नहीं दिखता। तो आपको टाइल लेनी है बिग बिग प्लैंक में, और कलर वाइट रखना है और ग्लॉसी फिनिश रखनी है। यह है कि जब पेंट आपको करवाना है, मैं तो मस्ट यही कहूंगा कि पेंट अपना दीवारों का वाइट ही रखो, लेकिन काफी लोगों को वाइट पसंद नहीं आता है, तो आपको ऐसी शेड रखनी है, मतलब लाइट कलर रखना है अपनी दीवारों का। जो चारों दीवारें आपकी होंगी उनमें पेस्टल कलर रखोगे। ये देखो, ऐसे कुछ कलर्स अगर अपनी दीवारों पे आप रखते हो, ये सामने पिक्स आपको दिख रही होंगी साथ साथ, तो ऐसे कलर से क्या होता है, आपका रूम क्या होता है, काफी बड़ा आपको दिखता है। मैं समझाता हूं कैसे। जो ऐसे कलर्स पे जब लाइट पड़ती है ना, वो रिफ्लेक्ट करती है और जब लाइट रिफ्लेक्ट करेगी आपका रूम काफी ज्यादा बड़ा दिखता है और लग्जरियस भी दिखता है इन कलर्स से। अगर आप डार्कर कलर करवाते हो, डार्क शेड करवाते हो, ब्लैक हो गया, पर्पल हो गया, या कोई भी ऐसी शेड करवाते हो जो लाइट को अब्जॉर्ब करती है, तो उससे क्या होता है, आपका कमरा भी थोड़ा छोटा छोटा लगने लग पड़ता है। तो हमेशा आपको अगर अपना रूम बड़ा दिखाना है, लग्जरियस दिखाना है, तो आपको लाइट कलर या पेस्टल कलर्स करने पड़ेंगे। कुछ ये सामने शेड्स भी हैं, उनके कोड भी हैं, तो इनमें से कोई भी चूज कर सकते हो। और साथ ही साथ जब पेंट करवाओ अपने रूम में तो मैट फिनिश मत करवाओ। मैट फिनिश से क्या होगा, लाइट अब्जॉर्ब होगी और फिर आपका रूम क्या होगा, थोड़ा छोटा दिखने लग पड़ेगा। ग्लॉसी हमेशा जो पेंट की आपका रहेगा वो ग्लॉसी लुक रहेगा, लाइट रिफ्लेक्ट होगी जैसे मैंने बताया, आपका रूम बड़ा दिखने लग पड़ता है। और ग्लॉसी लुक से क्या होता है, आपका लुक थोड़ा लग्जरियस लगता है। पहले क्या होता था, मैट फिनिश लोग काफी देते थे, उससे लग्जरियस लुक आता था, लेकिन टाइम साथ अभी क्या हो गया, ग्लॉसी लुक से काफी चमक आती है रूम में और वो लग्जरियस भी दिखता है और काफी बड़ा भी दिखता है। और साथ ही साथ आपको क्या करना है, जब भी पेंट करवाना है दीवारों में, लोग क्या करते हैं, दो कलर दूसरे दो मतलब हाईलाइट करते हैं, दो दीवारें अलग, दो दीवारें अलग, वैसा नहीं करना है। आपको करना क्या है, अपनी चारों दीवारों को क्या करना है, सेम कलर रखो। और काफी लोगों को ये चीज पसंद नहीं आती है कि सर चारों दीवारें एक जैसा कलर, ऐसा नहीं है। देखो तीन कलर आपने अगर ग्रेइश पकड़ लिया या बेज पकड़ लिया, लाइट कलर में कर लिया तीन दीवारें, जो आपके बेड के पीछे वाली दीवार होगी, मास्टर वॉल होगी, उसको हाईलाइट कर लो। हाईलाइट पेंट वही रखना है, मतलब पेंट आपने लगा लो, अगर पूरे कमरे में बेज कलर किया है लाइट में, पीछे वाली दीवार पर मास्टर बेडरूम को, मास्टर वॉल को भी आपको बेज करना है, लेकिन उसमें हाईलाइट कर लेना है, एलिमेंट्स ऐड कर लेने हैं। जैसे लोवर्स हो गया, उसी कलर में लोवर्स ले लो, ठीक है, और लोवर्स ले लिए, वॉलपेपर आ गया, उसी शेड में थोड़ा वॉलपेपर रखो, फ्लूटेड पैनल आ गए, उसी शेड में थोड़ा फ्लूटेड पैनल रखो, या मोल्डिंग करवा लो। तो ये चार पांच ऑप्शन आपके पास आ जाते हैं, जिससे होता क्या है, आपकी दीवार काफी अच्छी भी दिखती है और आपका रूम बड़ा भी दिखता है। और हमेशा याद रखना, क्योंकि लोवर्स हो गए, वॉलपेपर्स हो गए, फ्लूटेड पैनल्स हो गए, इनको जब भी यूज करना है वर्टिकल, मतलब जितना वर्टिकल पैटर्न रहेंगे उतना रूम आपका बड़ा दिखेगा। तो ये चीज आपको ध्यान देनी देनी है। अगर वॉलपेपर भी यूज करते हो तो वर्टिकल लाइंस वाला वॉलपेपर यूज करना। तो ये चीज है। मेन चीज क्या है, अगर पेंट लाइट कलर का रखोगे, ग्लॉसी फिनिश में रखोगे, तो आपका रूम काफी ज्यादा बड़ा दिखेगा। तीसरी चीज आपको क्या करनी है, जब भी अपने रूम के लिए फर्नीचर चूज करना है, वो भी ग्लॉसी फिनिश वाला फर्नीचर होना चाहिए। मतलब ज्यादा पैटर्न नहीं हो, जो सोफे आते हैं बहुत मतलब उसे अतरंगी से design बने हुए हैं, उससे क्या होता है आपका रूम थोड़ा ऐसे पजल सा दिखता है, वो आपको कभी नहीं करना है। जो आपका वार्डरोब होगा, वार्डरोब को भी आपको क्या करना है, सिंपल पैटर्न रखना है। आजकल बहुत लग्जरियस चीजें चली हैं, टी पट्टी हो गई, मतलब ग्लॉसी फिनिश में आपके हैंडल्स हो गए, तो उनके साथ खेल सकते हो। आप अर्कलिक शीट लगाइए अपने वार्डरोब में और उसके साथ मतलब अर्कलिक शीट एक तो शाइन भी देगी, उसके साथ टी पट्टीज होगी या जो भी होगा, तो आपको इस तरीके से पैटर्न बनाना है कि आपकी वार्डरोब सिंपल सी लगे और उसमें आप एलिमेंट्स यूज कर सकते हो, तो उससे भी आपका रूम काफी ज्यादा बड़ा दिखता है। ज्यादातर हमारा रूम फिल होता है, हमारे बेड हो गए, वार्डरोब हो गया, जो बेड के साइड वाले साइड टेबल हो गए, या स्टडी टेबल हो गया, तो इनको आपको क्या करना है, इस तरीके से यूज करना है कि उनके जो नेक्ड लेग्स आती हैं, मतलब पतली सी लेग्स रहेंगी, भले वो टेबल हो भले वो चेयर हो, तो उससे क्या होता है आपका रूम का जो फ्लोरिंग है वो काफ़ी ज़्यादा दिखती है। जितनी ज़्यादा फ्लोरिंग आपकी दिखेगी उतना ज़्यादा बड़ा रूम लगेगा। या तो या आप फ्लोटेड फर्नीचर यूज़ कर लो, जैसे साइड टेबल दीवार से लगा होता है, आपके जो साइड बेड के साइड टेबल होते हैं वो भी हैंग हैंगिंग होते हैं, तो उससे क्या होगा आपका जितना सरफेस जितनी फ्लोरिंग ज़्यादा दिखेगी उतना बड़ा वो रूम लगता है। तो मैं कहूँगा बेड के साइड वाले टेबल फ्लोटेड लगाओ, चेयर जो होंगी वो नेक्ड लेग्स वाली लगाओ, टेबल नेक्ड लेग्स लगाओ, तो काफी ज्यादा बड़ा रूम आपका दिखता है इस कारण भी। नेक्स्ट चीज क्या करनी है, अपने रूम में आपको मिरर मस्ट लगवाना है। आपके वार्डरोब में लगाओ या ऐसे अगर वार्डरोब नहीं है आपके रूम में तो आप ऐसे भी मिरर लगाइए। बड़ा मिरर क्या करता है, शो करता है कि आपका रूम जो है लग्जरियस भी है और काफी बड़ा रूम है। जैसे ही अगर लगा लो डोर के सामने वाली दीवार पे अगर आप वो लगाते हो मिरर, तो जैसे कोई एंटर करेगा तो उसको पहले तो मिरर में पूरा रूम दिखेगा, तो उससे भी लगता है कि रूम काफी बड़ा है। तो जो मिरर का साइज रखना है वो भी काफी बड़ा आपको रखना है, मतलब सात फुट या आठ फुट और चौड़ाई में ढाई तीन फुट आपको रखना ही रखना है। तो वो एक लग्जरियस लुक भी देगा और रूम को बड़ा भी बनाता है। नेक्स्ट चीज आपको क्या करनी है, जब भी फॉल सीलिंग आपको करवानी है, मतलब जो मल्टी लेवल फॉल सीलिंग होती है वो मत करवाना। जैसे ये देखो, पहले एक लेयर होती है, नीचे आती है, जितना ज्यादा नीचे वो आएगी उतना छोटा रूम वो लगेगा, क्योंकि हमारी दस फीट हाइट है, तो अगर हम उसको भी अगर एक फीट या दो फीट निकाल देते हैं फॉल सीलिंग में, डेढ़ फीट तो निकलेगा ही निकलेगा, मल्टी लेवल होगी, तो वो रूम छोटा लगने लग पड़ता है। तो इतनी ज्यादा पजल्ड फॉल सीलिंग भी नहीं करवानी है, सिंपल सी फॉल सीलिंग आपको रखनी है, प्लेन फॉल सीलिंग रखनी है। बीच में प्रोफाइल लाइट यूज कर सकते हो, तो उससे भी लाइट भी मिल जाएगी और एक लग्जरी लुक भी मिल जाएगा और रूम बड़ा भी लगेगा। तो साथ ही साथ आप क्या कर सकते हो, जो कोब लाइट होती है, मतलब आपका जो सेंटर का फॉल सीलिंग का एरिया होगा, छत होगा, वो छत रहेगा, साइड पे कोब निकलाएगा, कोब से वार्म लाइट निकलेगी, तो वो भी अच्छा दिखता है और रूम काफी ज्यादा बड़ा दिखता है। तो फॉल सीलिंग इस तरीके से करवाना कि आपके जो कर्टन ही कर्टन की रॉड्स होंगी या कर्टन हाइड, मतलब ऐसी फॉल सीलिंग रहती है जिसमें कर्टन के आपकी रॉड्स अंदर आ जाती हैं, तो उससे रूम काफी बड़ा दिखता है। क्योंकि अगला पॉइंट इसी पे है कि जब भी आपको क्या करना है, कर्टन्स लगवाने हैं, फुल हाइट कर्टन आपको यूज करने हैं। क्या फुल हाइट क्या हो गया, जैसे हमारी खिड़कियां कहाँ सात फीट तक होती हैं, तो आपको जो कर्टन यूज करने हैं वो आपको करने हैं कहाँ से, ऊपर से ही, मतलब जहां से स्लैब आपकी, जहां से फॉल सीलिंग खत्म होती है वहीं से कर्टन नीचे आएंगे, तो रूम बहुत ज्यादा बड़ा दिखता है। ये कभी एक तरीका अपना के देखना। लोग क्या करते हैं, सात फीट से ही कर्टन दे देते हैं, जहां खिड़की खत्म होती है वहीं से कर्टन दे देते हैं।
कोई फायदा नहीं है। ऊपर से कर्टन नीचे तक आएंगे तो वो एक लग्जरियस लुक भी देंगे और आपके रूम को बड़ा ही दिखाएंगे। इसी में से एक पॉइंट निकलता है कि जब भी आपको अपने रूम की खिड़की देनी है, जितनी बड़ी खिड़की दे सकते हो उतनी बड़ी खिड़की दो, क्योंकि जितनी बड़ी खिड़की होगी, जितनी ज़्यादा लाइट रूम में आएगी, उतना बड़ा रूम वो दिखता है। तो आपको क्या करना है, खिड़कियों के साइज बड़े रखो, मतलब आप रख सकते हो आठ बाय सात की या पाँच बाय पाँच की, तो उससे पाँच बाय पाँच से बड़ी खिड़की रखोगे तो बहुत अच्छा दिखती है। और साथ ही साथ जो उसमें पैटर्न होता है, जो खिड़कियों की शेप है, उसमें कोई design नहीं रखो, सिंपल खिड़कियां रखो। और जो ग्रिल यूज हुई होती है, सिंपल ग्रिल रखोगे तो एक लाइट भी काफ़ी ज़्यादा आएगी और पजल्ड एरिया वो नहीं दिखेगा। जितना ज़्यादा रूम में पजल्ड जगह होंगी, ग्लिटर्स होंगे, उतना ज़्यादा वो खराब रूम दिखता है, रश सा दिखता है उस रूम में। तो आपको खिड़कियों का जो पैटर्न है वो भी सिंपल रखना है, ग्रिल का पैटर्न भी, और बड़ी खिड़कियां लगानी है, तो उससे भी रूम हमारा काफ़ी ज़्यादा बड़ा दिखेगा। और साथ ही साथ एक टिप आपको दे देता हूं, अगर आपको लग्जरियस लुक अपने रूम में देनी है, अपने बेडरूम में, ड्राइंग रूम में, कहीं भी, तो लेयर ऑफ लाइट्स यूज करो। लेयर ऑफ लाइट्स क्या हो गई, मतलब एक तो फॉल सीलिंग वाली लाइट हमारी होगी, और दूसरा हमारा सात फीट पे कोई लाइट होनी चाहिए जहां हैंगिंग लाइट नीचे जानी चाहिए, दूसरा साइड टेबल पे हमारी लाइट होगी, तो आपका रूम में एक लग्जरियस लुक आ जाएगी। अगर इसको और ज़्यादा जानना चाहते हो, उस पर मैं वीडियो बना चुका हूं कि अपने बेडरूम को कैसे आप लग्जरियस लुक दे सकते हो, वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो डाल दूंगा, वो भी देखना, काफ़ी चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। और साथ ही साथ अलग से प्लेलिस्ट बना दी है मैंने इंटीरियर पे, तो उन पे डेली वीडियोस आएंगी, देखो, सीखो और अपना रूम सुंदर बनाओ। तो ये बेसिक टिप्स थी, पाँच छः टिप्स मैंने आपको बता दी। इससे रूम क्या होता है, बहुत ज़्यादा बड़ा दिखता है। तो आई होप आपको आइडिया लग गया होगा, नहीं लगा होगा कमेंट करो, मैं फिर से वीडियो ले आऊँगा, उससे और ज़्यादा सीखोगे। Thank you guys.